गॉर्मेट जो में पूछे ही जाते हैं तो चलिए वीडियो को िस्टार्ट करते वेहां सबसे फ़र्ष की उचसेन है जिस परकार 2 का समद 3 से है तो उसी परकार 23 का बतना है किसी के तो मन में बस चर रहा होकि 2 में हमना एक जोड़ेंगे तो 3 हो जाएगा 23 में जोड़ेंगे तो 24 हो जाएगा 24 कोई भी option में नहीं है तो ए लोजिक बिल्कुल गलत है दोस्तो कोई दूसरा लोजिक लगाना होगा अगर दोस्तो देखें देखा जाए 2 के बाद अगला अभाजे संख्या क्या आते हैं तो 29 इसका राइट हो जाएगा option number D में हैं बढ़ते अंगले सवाल की ओर और वीडियो करोकर बनाने कोशिश करिएगा ठीक है यह रहा अगला सवाल देखिए जिस परकार 31 का समभान 10 से है तो उसी परकार 43 का बहताना है ओके अगर दस तो 31 को लानने के लिए 10 को अगर हम दस अगर तीन से गुना कर देंगे तो दस ती आई तीस हो जाएगा और एक आपना से जोड़ देंगे तो 31 हो जाएगा ठीक है 31 देखिए यहाँ पर दिया गया है सेम लोजिक इसमें भी करेंगे ऑप्सन नमर अगर एक को ले लेंगे 14 को तो देखिए चाउदा में क्या करना है उसी परकार 3 से गुना कर देना है ओ सोरी ती से गुना कर दोना है तो 24 हो जाएगा और उसी परकार 1 जोड़ देंगे तो 43 हो जाएगा 43 देखिए यहाँ पर देखिए दिया गया है और ओर अप्सन में भी देखिए 24 दिया गया है और 14 यहाँ भराएगा ठीक है और स्वाइब करेक्ट हो जाएगा दोस्ते रहा तीसरा की उचान कोशिस करिएगा बनाने के लिए जीस परकार बातिस का संबन तेरा से है तो उसी परकार बताना है यहां प्रस्तमाचा के अस्थान पर किसी के अपर बन में चेर रहा हो गाल कि दोनों संख्या को आपस में न क्या किया गया होगा oh कि गुना किया गया होगा तो 3-4 को यह से सोच रहा होंगे कि 3-6 और 6 में हम कुछ संख्यायट कर देंगे यानि 7 अगर जोड़ देंगे तो यानि 2 हो जागा ठीक है तेरा दिया है अगर option की साफ से वैसा ही करेंगे तो नहीं आपाईगा थालसे 5 एकम 5 और 7 जोड़ेंगे तो तो 36 नहीं है गा अर्तरी के 24 और 24 में 7 जोडेंगे तो 121 नहीं आएगा साथ कम साथ और साथ में साथ जोडेंगे तो 14 होगा लेकिन यह 80 है इसमें भी करेंगे तो नहीं आ पाएगा दोस्तों एंस गलत है को दूसरा लगाना होगा कोशिस करिएगा बनाने के लिए चलिए मैं इसे अब solve करता हूं को यह दूसरा logic से अगर दूस्तों देखिए जो 32 जो है 32 के दोनों संख्या को अगर square किया जाए अलग-अलग तो कितना हो जाएगा 3 का square 3 के 9 2 का square 4 होता है दूसरा के 4 अगर दोनों संख्या को आपस में जोड़ा जाए तो 9 4 13 हो जाएंगे तेरा देखिए यहां पर दिया गया है सेम लोजिक इसमें भी करेंगे option में से देखते हैं option नमर देखिए दोस्तों D को लेते हैं ठीक है अगर दोस्तों 47 के अगर दोनों संख्या को क्या करना है स्क्वेर करना है ना तो अगर स्क्वेर करेंगे तो 4 के स्क्वेर चर्चों के 16 होता है साथ के स्क्वेर सासते 49 होता है दोनों को से मोई सहीं लोजिक करके जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 49 और 16 जोड़ेंगे तो 9 6 15 यानि देखिए 65 हो जाएगा दोस्तों और को लाइक भी कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ठीक है चलिए बढ़ते हैं अगले सवल की और यह रहा दोस्तों आपका चौथा क्यूचन जिस परकार पांच के समध्थ 35 है तो उसी परकार बताना थेरा को दलब पांच को क्या करें कि 35 है कि किसी की तुमन में चलिए अगर ना कि 5 सथ 35 तो 13 सथ 91 कोई भी आप्शन में नहीं है एलोजी गलत है अगर दोस्तों देखिए अगर दोस्तों देखिए 5 का अगर हम स्क्वेर करेंगे तो 5 का स्क्वेर पांच बज़े 25 होता है और इसी 5 को हम मेथी करेंगे दो से गुड़ा करेंगे तो 5 दूनके 10 हो जाएगा और सब ही को एक साथ जोड़ा जाए तो केतना हो जाएगा 25,10,35 हो जाएगा 35 देखिए दोस्तों यहां पर दिया गया है सेम लोजीक에서 में भी करना है क्या करना सबसे पहले 13 का स्क्वेड करना है 13 का स्क्वेड shimmer 169 होता है आर 13 को क्या करना है 2 से उसी पर कर गुना करना है गुना करएंगे तर 13 2 के 26 हो जाएगा और सभी को एक साथ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा नो चो पंदरा के पांच छो दू आट एक नव एक यहां बराबर करना चाहिए था ना नो चो पंदरा के पांच आस दील एक छो दू आट एक नव और एक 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 195 हो जाएंगे और सभी को जोड़ने पर 169 और 26 को जोड़ने पर तो दोस्तो यह रहा आपका पांच वाकी उचर कोशिस करियागा बनाने के लिए जिस परकार 62 के संब्मन 224 है तो उसी परकार तिहातर का बतना है दोस्तों आप लोग कोशिस करियेगा बनाने के लिए ठीक है क्या किया गया है कि 62 में की 224 आया कुछ के तपर बचारों कि 62 में कोई संख्या से गुणक किया गया होगा तो 224 आ जागा अगर इसमें करेंगे तो नहीं आपाएगा चलिए मैं इसे डिरेक्ट सॉल्प कर देता हूँ अगर दोस्तों देखिए 62 के दोना साक्या को कोशिस करियेगा अपनों को बनाने के लिए वीडियो को रोका ठीक है अगर दोना साक्या को क्यूब किया जाए तो कितरा हो जागा 6 का क्यूब 216 और 2 का क्यूब 8 तो दोस्तों अगर दोनों को अगर 216 और 8 को एक साथ जोड़ा जाए तो मिलेगा कितना 224 मिल जाएंगे एगला 224 ही देखिए आपर दिया गया है सेम तरीका इसमें भी करके देखते हैं क्या करना है 7 और 3 के क्यूब करना है न अगर दोनों को किया जाए तो 343 होता है 343 और 3 का साथ का क्या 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 बोला रहा है साथ का क्यूब 343 और 3 का क्यूब 27 अगर जोड़े गए उसी परकार सभी को तो कितना आ जाएगा 370 को ओके 370 ऑफसन नवर देखे डी में सी मैं सी एफसन इसके दोस्तो राइट हुजएगा समझेये के द्यान से एक पर देखकर ठीक है ए रहा है दोस्तो चाहता क्यूचर जिस परकार 6 का समद, 6 का समद 108 से है उसी परकार 10 का बता रहा है, ठीक है दोस्तों, बहुत ही असार है, कोशिस्गरिये को बना रहे के लिए, इसमें क्या किया गया है, ओ माइगोड़ी, तो बहुत असार है दोस्तों, कुछ नहीं किया गया, ऐसा ही दिखने में एजर लोक र अगर क्यूब कर देंगे, तो केतना आ जाएगा, 216, और 216 में क्या कर दा है, 22 कर देंगे, तो केतना बार में कर जाएगा, 108 फार बि उसी परकार उप्सों नहीं, अपसेर नमर a इसका राइठ हो जाएगा, बिलकूल असान था, ठीक है, कि आप लोग कोशिस किया होंगे बनाने के लिए कि ए रहा दोसको आपका साथवा क्यूचर जिस परकार कि इन दोनों को आपस में क्या करेंगे 28 और 8 दोनों को जोड़ा देंगे तो 8 दू 10 हो जाएका और प्छला संख्या कितना है धयान से समझेगा नौ है तो बचेगा नौ जाएक दोस्तों देखे एक यहाँ पर देखिए दिया गया है सेम लोगिक इसमें भी करेंगे 371 के अगला दो संख्या को आपस में जोड़ना है तो क्या है साथी सहरा तो दोरों को अगर जोड़ेंगे तो कितरा हो जागे साथी 10 हो जाएगा और पिछला संख्या एक है एक एही उलग घटा ले रहा है एक जागा दस में दके दरा बजएगा नो बजएगा ओपसर डबर डी इसका दोस्तो राइट हो जाएगा बढ़ते अगले सवाल की और बढ़ा ये तो इसे अच्छे अच्छे लोग भी इसका अंसर नहीं दे पाएगे किसी ने कोमेंट किया था तो इस सवाल मैंने लाया हूं ठीक है कोशिश करिएगा बनाने के लिए जिस परकार देखिए दोस्तों 15 का समान वन सेकेंड क्या हो गया 15 का समान 216 से तो उसी परकार 32 का होगा क्या होगा किसी ने कमेंट किया था किसारी इसे भी बता दीजेगा तो मैंने इसे भी कर लिया है ठीक है बन जाएगा असानी से इसमें कुछ नहीं किया गया था क्या किया गया था यह 15 के दोनों से क्या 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 गया ना दोनों को जोड़ दिया गया ठीक है तो पांच ए किद्रा हो जाएगा छे हो जाएगा और छे का क्यूब 216 आप लोग जानी रहे होंगे चाहे नहीं जान रहे होगो 6 का क्यूब तो 6 गुणा 6 तीन बर करिएगा 216 आजाएगा सेम लोजिकिस में भी करेगे क्या करना है 32 के दोन साख्या को जोड लेना है आपस में तो 3 दू 5 हो जाएगा और 5 का क्यूब 125 होता है दोस्तो 125 देखी B में दिया है B अपसर इसका राइट हो जाएगा और 5 का क्यूब अगर नहीं पाता होगा तो 5 गुणा 5 तीन बर कर लिजेगा 125 मिल जाएगे तो इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर सबाप्त करते हैं अगर वीडियो फसंद आहा होगा तो वीडियो को लाइक भी कर सकते है चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते है और कोमेट बोक्स में जरूर बताईएगा कि वीडियो कैसा लगा क्योंकि क्योंकि मुझे मौटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने के लिए तो ओके गाइस फिर विलेगे नेक्स वीडियो हमें तब तक लिए बाइ बाइ